नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king. मैं हूं sohan Sharma और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा instant jalebi recipe. Instant jalebi banane ki ये vidhi, इससे आसान विधि और कोई नहीं होगी। एकदम जूसी, क्रिस्पी और फटाफट बनने वाली 10 से 15 मिनट के अंदर आप इस जलेबी को बना सकते हैं। तो इसलिए आपको ये वीडियो शुरू से लेकर एंड तक पूरा ज़रूर देखना है और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। और पहली बार अगर आप हमारा चैनल देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन, क्योंकि और भी रेसिपी इससे बढ़िया बढ़िया लेके आऊँगा। ये सबसे पहले मैंने एक मिक्सिंग बोल लिया, उसके अंदर मैं ये एक तिहाई कप Maida लिया है मैंने, मतलब एक कप में वन फोर्थ कप कम, और ये वन फोर्थ कप मैंने बेसन लिया है, एक चौथाई कप बेसन लिया है। दोनों मिला के ये एक कप हो गया है। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना, आप चाहे कप से ले, चाहे एक बोल से ले, चाहे कटोरी से ले। इस मैदे के अंदर मैं baking soda डाल रहा हूँ चौथाई छोटी चम्मच। अगर आपके पास baking soda अवेलेबल नहीं है तो baking powder भी डाल सकते हैं। और ये एक बड़ी चम्मच बढ़िया ताज़ा फ्रेश दही डाल रहा हूँ मैं, छोटी चम्मच ले तो दो लीजिए, चम्मच को अच्छे से भर के लेना है। और ये मैंने एक कप करीब पानी लिया है। कितना यूज़ होता है ये देखते हैं। इसमें हम पानी डाल रहे हैं और इसको अच्छी तरीके से एक राउंड में मिक्स करना है ताकि इसके अंदर लम्स ना पड़े, गुठले ना पड़े। फिर से मैं पानी डाल रहा हूँ और इसे एक राउंड में इस तरीके से चलाऊंगा तो लम्स नहीं पड़ेंगे। अगर आपसे लम्स पड़ भी जाए तो आपको क्या करना है, इसको मोटी जाली वाली जो छलनी होती है उससे छान लीजिए तो वो बिल्कुल लम्स नहीं रहेंगे। कभी-कभी क्या है, जो कम कुकिंग करते हैं उनसे लम्स पड़ भी जाते हैं। ये देखिए, फिर से मैं थोड़ा पानी डाल रहा हूँ और इस बैटर को मैं बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। तो इसमें लम्स नहीं पड़ने देना है, एकदम क्रीमी बैटर बना करता है। ये बेस्तर, ये जो बैटर है ना तो ज़्यादा पतला होता और ना ही ज़्यादा मोटा होता, मीडियम साइज का। देखिए इस तरीके का आपको बैटर बनाना है। और इसके अंदर जो पानी यूज़ हुआ है एक चौथाई कप यूज़ हुआ है। कई बार क्या होता है, Maida बेसन हम कप को ज़्यादा दबा के भी ले सकते हैं, इस, इस, इसलिए एक दो चम्मच कम ज़्यादा भी हो सकता है। इस, इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिए। एक तिहाई कप पानी यूज हुआ है इसके अंदर। बैटर बिल्कुल तैयार है, इसे पाँच मिनट रख देते हैं और अब बना लेते हैं हम चाशनी इसके लिए। गैस को मैंने तेज़ आंच पर ऑन कर लिया, उस पर मैंने कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई के अंदर मैं एक कप और आधा कप चीनी डाल रहा हूँ। एक कप और आधा कप, डेढ़ कप चीनी डाल रहा हूँ। इस डेढ़ कप चीनी के अंदर मैं एक तिहाई कप पानी डाल रहा हूँ, यानी कि जितनी चीनी है उससे आधा पानी। इस नाप का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, चाहे कप, बॉल, कटोरी किसी भी चीज़ से ले, उसी से आपको नाप रखना है। अब इसको हम मीडियम आंच गैस के ऊपर चाशनी को अच्छे से चीनी गला लेते हैं चलाते हुए। इस तरीके से इसकी चीनी गलानी है मीडियम आंच गैस पे। जैसे ये चाशनी बॉईल होने लगे, ये चीनी गल जाए तो आपको गैस को तेज़ कर देना है और इसके अंदर चार पाँच उबाल, पाँच छः उबाल ले लेना है। अब मैं इसके अंदर मैंने 20-25 केसर के धागे, केसर की पत्तियाँ भिगा कर रखी थी, वो मैं डाल रहा हूँ। आप अगर केसर की पत्तियाँ नहीं डालना चाहते तो चौथाई छोटी चम्मच भिगो के येलो फूड कलर डाल दीजिए। मैं इसके अंदर केसर का फ्लेवर चाह रहा हूँ, इसलिए आप अगर इलायची फ्लेवर चाहते हैं तो यहाँ पे आप इलायची भी डाल सकते हैं। देखिए ये चाशनी बिल्कुल छः, पाँच छः उबाल लेने के बाद ये देखिए इतनी चिपचिपी सी चाशनी होती है और इस माप से बिल्कुल परफेक्ट चाशनी बनेगी अगर आप बनाओगे तो। बस अब हम गैस को बंद कर देते हैं और चाशनी को गैस से नीचे उतार लेते हैं। बस पाँच छः उबाली लेनी है, जैसे चीनी मेल्ट हो जाए तेज आंच गैस पे चाशनी परफेक्ट। चाशनी को हटा के साइड में रख देते हैं और फिर मैंने गैस जलाया। गैस के ऊपर मैंने एक फ्राई पैन चढ़ाया, उसके अंदर मैंने 300 ग्राम देसी घी डाला है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल या और कोई घी में भी बना सकते हैं। ये मैंने एक बोतल ली है जो बाज़ार के अंदर आपको आसानी से मिल जाएगी 10-20 रुपये में। और ये एक टमाटर सॉस की बोतल है। इस तरीके की बोतल अगर आपके घर में है तो इस बोतल से भी आप बना सकते हैं। इस, इसके ऊपर एक नोक होती है, छेद होता है, उससे बन जाएगी। नहीं तो आप इस तरीके की कोई बोतल ले लीजिए और या फिर कोई बोतल के ढक्कन के अंदर आप छोटा सा गोल छेद कर लीजिए, उससे बना सकते हैं। नहीं तो जो दूध की थैली होती है उसको थोड़ा सा काट के उससे भी आप बना सकते हैं। मैं इस बोतल से बना रहा हूँ और बहुत ही बढ़िया बनेगी। अब हम जलेबी बना लेते हैं। जलेबी डालने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, घी अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए और गर्म भी नहीं होना चाहिए। और इस तरीके से आपको गोल गोल जलेबी बना लेनी है। जैसे जलेबी आप डालते हैं उसे इसी तरीके से रहने दीजिए एक डेढ़ मिनट। जब वो हल्की ब्राउन हो जाए एक तरफ से, तब आपको इसे पलटना है। इस तरीके से आपको इसे अच्छा ब्राउन कलर का कर लेना है। अब देखिए हल्की ब्राउन हो गई है उधर से, तो मैं इसको इस तरफ पलट दूंगा। चिमटे की मदद से आप इस तरीके से जलेबी को पलट सकते हैं। और इस तरीके की फ्लैट कढ़ाई ही लेनी है आपको। इस हमने जो बेसन यूज़ किया था ना जलेबी के अंदर, उससे बहुत अच्छी क्रिस्पी जलेबी बनती है और बहुत ही टेस्टी जलेबी बनेगी, बिल्कुल हलवाई जैसा फ्लेवर आएगा। देखिए पलटते पलटते मैंने अच्छी तरीके से जलेबी को ब्राउन कलर का कर लिया है, अच्छे से सेक लिया है, अच्छे से सिकाई करनी है धीमी मीडियम हाई आंच पे आपको इस जलेबी की। और जैसे ही जलेबी ब्राउन कलर की हो जाए तो आपको इस तरीके से निकाल लेनी है झाड़ के। और झाड़ते ही आपको जलेबी निकालते ही चाशनी के अंदर डाल देनी है। ध्यान रखिए चाशनी भी निवाई होनी चाहिए, गर्म होनी चाहिए, बिल्कुल उबलती हुई नहीं होनी चाहिए, लेकिन निवाई गर्म होनी चाहिए। इस तरीके से डाल के आपको इस तरीके से पलटना है और फिर जल्दी सी निकाल लेना है, ज़्यादा नहीं पिलाना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएगी। तो इस तरीके से डालते ही आपको एक तरफ से फिर दूसरी तरफ पलटते ही निकाल लेना है जलेबी को। फिर से मैं आपको जलेबी डाल के बताता हूँ। इस तरीके से आप जलेबी बना सकते हैं, छोटी-छोटी भी बना सकते हैं। आप दो तीन बार चार बार ट्राई करोगे तो आपसे ज़रूर बन जाएगी जलेबी। अगर आपको नहीं बनानी आती है तो, अगर बनानी आती है तो बहुत ही अच्छी बात है। फिर से मैं देखिए जैसी जलेबी ब्राउन कलर की हो जाती है उधर से, तो मैं इधर से इनको पलट देता हूँ और फिर मैं इसे अच्छी तरीके से पलट पलट के एकदम सुनहरी ब्राउन कलर के होने तक सेकूँगा। जैसे ये ब्राउन कलर की हो गई है, अब मैं इसको निकाल लूँगा। इसी तरीके से आपको सारी जलेबी बनानी है। एक कप मटेरियल है हमारा, तो उसमें बहुत मतलब काफ़ी सारी जलेबी बन जाएगी। और अच्छे से जलेबी को झाड़ लेना है और फिर जलेबी को निकाल के चाशनी के अंदर डालना है और एक तरफ पलटना है और फिर तुरंत निकाल लेना है। ज़्यादा देर तक नहीं पिलाना है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। दीपावली पे बनाइए, करवा चौथ पे बनाइए, किसी भी त्यौहार पे बनाइए, जब भी कुछ मीठा खाने का मन करता है तब बनाइए। देखिए बिल्कुल चांद जैसी चकरी है, एकदम रसभरी है और बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी करारी जलेबी है। तो बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूँ फिर मैं नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा।